हाय दोस्तों, मैं हूं आपके साथ तन्वी सूद। अपनी एक्टिंग से लोगों का दिल चुराने वाली Anushka Sharma आजकल अपनी हमशक्ल को लेकर खूब चर्चा में बनी हुई हैं। ये तो हर कोई जानता ही है कि हाल ही में social media पर american singer Julia Michaels की फोटो वायरल हो रही थी, जिसे देखने के बाद हर कोई उन्हें Anushka Sharma का हमशक्ल बता रहा था। Anushka और जूलिया ने एक दूसरे को Tweet भी किए थे, लेकिन अब जूलिया ने Anushka के सामने एक ऐसी Demand रख दी है जो Anushka भी पूरी नहीं कर पाएंगी। दरअसल पहले जूलिया ने अपनी और Anushka की फोटो शेयर की और लिखा कि hi Anushka Sharma, apparently we are twins lol. जिसके बाद Anushka ने भी मजेदार अंदाज में रीट्वीट करते हुए लिखा था, Oh my god, yes, I have been looking for you and the remaining five of our doppelgangers all of my life. लेकिन अब जूलिया ने एक और Tweet करते हुए कहा कि हा हा हा, let's trade places for a day. देखा आपने, जूलिया ने Anushka से फरमाइश कर डाली है कि क्यों ना हम एक दूसरे को एक दिन के लिए रिप्लेस कर ले। आपको बता दें, जैसे ही जूलिया ने ये बात कही वो social media पर ट्रोलिंग की शिकार हो गई। जहां कुछ लोगों ने कहा कि Virat और Anushka ही एक दूसरे के साथ अच्छे दिखते हैं, वहीं दूसरी तरफ लोगों का कहना है कि जूलिया Virat के साथ एक दिन बिताना चाहती हैं। वहीं अगर बात करें Anushka के प्रोफेशनल फ्रंट की, तो हाल ही में उनकी फिल्म जीरो रिलीज हुई थी, जो बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह फ्लॉप हो गई थी। वेल, आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।
यंग डेज मीन्स तेरी क्या उम्र है? दाढ़ी को डाई किया ना तूने, डाई की ना दाढ़ी तूने, फिर क्या बोल रहा है मुझसे यंग एज यंग एज? हाँ। <laughs> अब बोल रहा है कॉलेज डेज कॉलेज डेज अभी। हाँ अब्बू <laughs> आप बुड्ढा है ही है, जवानी दिखा रहे हो। नहीं बट ये, ये सच्ची बात बता रहा हूँ मैं तेरे को यार कि सीरियसली अगेन मैं बार बार हमारी टीम पे ज़्यादा जा रहा हूँ, मेनली because ये ऐसी फिल्म है जिसमें जेन्युइनली फिल्म बनानी नहीं है, फिल्म जीनी थी और ये ज़िंदगी का फ़लसफ़ा है। और रोज़मर्रा की बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, पैसे की दिक्कत होती है, घर की दिक्कत होती है, छोटी-छोटी नौकरी की दिक्कत होती है। और ऐसा आप लोग मुझे सालों से जानते हो, अ, मैं कभी इस बात को झुटलाता नहीं हूँ। मैं बाहर से मूवी स्टार हूँ और लोग इतना प्यार करते हैं, बट सेम दिक्कतें सबको होती हैं। बट एक जगह पे आकर यार ऐसा करना ही पड़ता है जिंदाबाद कि यार ज़िंदगी काटनी नहीं है हमें यार, हमें जीनी है, because एक ही है। और उसके अंदर जैसे मैंने बोला, ये प्लीज़ मेरा फ़लसफ़ा, हम लोग सालों से एक दूसरे को जानते हैं, आप में से कुछ उम्र में छोटे हैं <laughs> ये तो नहीं है, बाकी आप लोग हैं उम्र में छोटे, जो शायद मुझसे अभी मिलना शुरू हुए हैं और मैं बहुत वक्फे में मिलता हूँ क्योंकि फिल्में कम आती हैं, बट जेन्युइनली ये बात मेरी मान के चलेगा। I really think of you as my own, all of us, and it's something I tell my children that at the end of it all one life, One belief and that is live it fullest. और अंत में ठीक ही होगा यार। जो भी आप मानते हैं, भगवान में मानते हैं, खुदा में मानते हैं, गॉड में मानते हैं, जिसकी भी आप पूजा करते हैं, माँ बाप की, की पूजा करते हैं, उनको सीनियर मानते हैं और उनकी बहुत इज्जत करते हैं। Whatever you believe in, that force will make it all right. Think positive, don't think negative for others, believe in the goodness of life, and it will reward you again and again and again, and keep you younger looking also.
Shahrukh Shahrukh
Shah sir, uh,
Beautiful.
Shahrukh this side Shahrukh
एक सेकेंड, एक
Shah sir,
Shahrukh on your right.
वही हूँ यहाँ पे मैं एक this gentleman who is in the white shirt.
हाँ, okay. Uh, Shah sir, uh, first of all, happy birthday.
Thank you.
Uh, it's a great trailer. I liked it really, um, a lot. Um, but the question is that, you know, with, uh, time, Bollywood has also evolved and the films have also evolved. Um, but if you see VFX, you are the f-, one of the first few to introduce you, uh, introduce it in Bollywood with Ra.One. Uh, and you've done films like Fan and now Zero. Uh, it's a difficult film to execute on screen. Um, does that make it, or does that interest you more uh, when, when, there's a, when there is something related to technology in a film?
No, no, I think I'll, I'll keep it short because I think I've said this very often. I think, uh, a technology is, uh, uh, should be there in everything. See how your telephones have changed over the 5 years here. So much is happening. You guys are beaming this live, you know, which wasn't possible even say 2 years ago. You know, so, so much has changed. And if technology is available, it can only enhance the vision of the visionary director. Uh, so it's there. I think, uh, not only in Red Chillies Visual Effects, there are other re- really wonderful companies doing work. But unless you have a director who has the vision, and, and, and it's shocking. Uh, when I got to know with, uh, Anand sir, uh, 6 months into the film, he said, sir, मैंने तो ज़्यादा green screen कभी use ही नहीं किया पहले. He's never used a VFX in his film, uh, for paucity of time, uh, finances, first film, or just by desire. Uh, you know, you can do that. But I think this technology is necessary for a visionary director like Anand Rai, uh, to really take the vision and take the flight, to really not, uh, uh, kato zindagi, uh, to geo zindagi. I think cinema should take it there, and, uh, with, you know, with the falls and footsteps into cinema theaters, with every small device having a cinema, I think the big film experience can only be enhanced by the vision of a director, and that you have to use it as a tool, and it should be. It, it doesn't interest me personally, uh, but it most certainly is something as a person who's involved in films, if I can bring it to the table, uh, I think it'll be the greatest, greatest return back I can give to cinema.
Shahrukh
Uh, I also have one more question.
One second, one second. आपके हाथ में एक डब्बा भी है।
Shahrukh Shahrukh.
Uh, I have one more question.
एक second ma'am, there is a question coming you.
Sorry, I have, a, I have one more question.
एक सेकेंड। हाँ।
In addition to that, uh, to the three of you, you know, you said that it's a director's vision. The last time you guys had done a film, uh, it was by a special person called Yash Chopra. This time it's by Anand Rai, who's equally revered in terms of filmmaking. How different were equations on the set, you know? How, how easy was it to work with him, and how easy was it to work with yourselves, because it is the second film that you're go-, doing together, three of you.
Yeah. बहुत लंबा सवाल था। Um, I think he is a very easy going director. He doesn't create a sense of uh, stress or like this heaviness on set कि हम लोग कुछ बहुत ज़्यादा important कर रहे हैं और हमने कुछ ऐसी चीज़ें करी हैं which is really done for the very first time. Um, and but he wouldn't make a very big deal of it. He would be like how he's on any other ordinary day when we're shooting a simple montage sequence. And I think that shows his confidence as a director. And I think he's supremely confident as a director. His vision is very, very clear to him. Um, and that's very easy for actors because then you can really like just, you know, rely on him and trust him. And I think uh, I found it very easy to trust him. Um, and I think I would, I would always be able to follow his vision very, very clearly. Um, and I think somewhere uh, he is so um, loving as a person, you know, and he really, really takes such good care of people around that you never feel like आप काम कर रहे हैं, you know, it seems very easy. And even though, and I keep insisting this, even though हम लोगों ने कुछ ऐसी चीज़ें करी हैं जो आसान नहीं है करना, you know, despite that, he would just make the experience so easy. And I don't think कि आसान होता अगर वो नहीं होते और वो ये पिक्चर डायरेक्ट नहीं कर रहे होते तो काफ़ी मुश्किल और इरिटेटिंग हो सकता था. But he made it very, very simple for us.
Hello hello Shahrukh ji Shahrukh ji यहाँ पे Shahrukh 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 here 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 here
Hi Anushka, this is Urvi here on your right. Hi.
One sec.
here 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 यहाँ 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 hello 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 hello
You had a question, ma'am. He's, uh, ma'am. One second. He, I've already like told him.
hello hello Shahrukh ji एक minute.
आप पूछिए एक second. Go ahead, ask a question. ओहो सर ये तो गिफ्ट लेके आया है आपके लिए और वो कुछ वक्त वगैरह का full like it's a riddle.
घड़ी घड़ी लाया है। हम्म हाँ Catch करूँगा फेंक।
एक second.
ओ सब लोग मत फेंकना हम भी गिर सकता है।
मैं पैक पक्का पहनूँगा, अभी पहन लूँगा मैं। हाँ।
हेलो
लोग साथ में फेंकने लग जाएँगे gift.
Shahrukh ji
Hi Anushka,
Where, ma'am?
hello Shahrukh ji मेरा
Thank
Okay,
सवाल मेरा
you thank you
three or four more questions.
hello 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 Shahrukh ji मेरा सवाल आपसे है।
hi Anushka, this is.
एक
यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे एक्सक्यूज मी इधर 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 इधर।
किधर किधर हाँ <laughs> इधर हाँ उधर उधर
हेलो सबसे पहले तो मैं आपको जन्मदिन की मुबारकबाद देना चाहूँगी।
बहुत बहुत धन्यवाद Thank you आप ठीक हो?
बार बार दिन ये आए और आप अच्छी अच्छी फ़िल्में करते जाए।
हर रोज़ होना चाहिए ना जन्मदिन मेरा?
राइट हम लोगों को भी मज़ा आएगा।
हम्म।
अच्छा मेरा सवाल ये था कि ये आपसे पहले एक बार कमल हसन जी ने पिक्चर की थी अप्पू राजा, जिसमें उन्होंने बौने का किरदार निभाया था और वो पिक्चर काफ़ी हिट हुई थी। लेकिन जब ऐसा सुनने में आया कि ये फ़िल्म के लिए आनंद एल राय जी ने बहुत सारे लोगों को पूछा, लेकिन सबने ना बोला था, उसमें से सलमान खान भी थे। तो आपने जब ये फ़िल्म साइन की तो आपका क्या मतलब थॉट्स थे इस फ़िल्म को लेके?
एक्चुअली स्ट्रेंजली मैं आपको बात बताऊंगा, ये इतना ट्रू नहीं है कि सर ने बहुत से पूछा और बट एक्चुअली कटरीना से इन्होंने बहुत पहले बात की थी and that time Salman Salman ने मुझे एक्चुअली फ़ोन करके बोला कि um, अब एक पिक्चर है यार, तू देखो कर दे। सो एक सेकंड के अंदर उसने फ़ोन करा और as a matter of fact मैं आपको कोइंसिडेंस बताऊंगा कि the reason he came and did that song was this कि मैं इस पिक्चर में होऊंगा ज़रूर, और उसका सजेशन भी था कि कैसे करें, वो थोड़ा सा अलग था हमारे <laughs> जोन से कि कैसे उसको हम शूट करें। उसने कहा था मास्क पहन के कर दे फटाफट यार, चलना तो यार टाइम कर, छोटे आदमी को किसी को मास्क पहना, बच्चे को बच्चों को पहना, तो हमने वैसा नहीं किया। लेकिन the reason that he came and did this song, ये बहुत कम लोगों को मालूम है और सलमान जो है बहुत ही प्यारा इंसान है यार। See, if I was listening to a film for whatever reasons, and if I wasn't part of it, for him to remember that a year later or months later, when the film was actually being told to Katrina, to come back and say, यार इस पिक्चर में मुझे करना ज़रूर है because I've heard this film. So I think that was very uh, dignified and decent and loving of him, of course, uh, as a friend. So that was the reason. Uh, और यही था ना सवाल?